के अराउंड हम रिवीजन करते हैं। यदि इन रिवीजन्स को हटा दिया जाए तो आप खुद सोचो जरा, आप कितनी स्पीड में सिलेबस खत्म हो सकता है। लेकिन सिलेबस खत्म करना, बात समझ में आ गया, सिर्फ सिलेबस खत्म करना मेरा मकसद नहीं, समझ में आ गया। एक वो बहुत अच्छी कविता थी ना, आप मुझे बताओ जरा, रामप्रसाद बिस्मिल की थी शायद, ठीक है, सिर्फ हंगामे खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, है ना, सुना है कि नहीं सुना? क्लियर है। तो इस तरीके से एक कविता थी, तो उसी का मैं क्या बोल रहा हूं आपसे, सिर्फ सिलेबस खत्म करना मेरा मकसद नहीं, ठीक है। क्या होना चाहिए? कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। क्या क्लियर होना चाहिए? कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो सभी को ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, आगे बढ़ जाएं। हाँ चलो आगे बढ़े। अब मुझे बताओ जरा, अर्ली प्रोफेज की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? अर्ली प्रोफेज की बात कर रहे हैं। क्लियर है, बना लिया सभी ने, लिख लिया। अब आप मुझे बताओ अर्ली प्रोफेज का डायग्राम देखो, यहां पर आप देखो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन थोड़ी सी टूटती हुई दिख रही है, यहां पर और ज्यादा टूट गई, यहां पर कंप्लीटली टूट गई, यहां पर इनका मूवमेंट शुरू हुआ, यहां और हुआ, यहां काफी ज्यादा हो गया, समझ में आ गया, यहां पर क्या हो गया, काफी ज्यादा हो गया। सभी को पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। रुको वो कविता सुनाता हूं, देखो सुनाता हूं। सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए, मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में ही सही, हो कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए। तो आप मुझे बताओ जरा, इसको हम क्या बोलेंगे, जरा ध्यान से समझना। ये दुष्यंत कुमार हैं, उन्होंने लिखी थी, बड़ी जोरदार कविता है, ठीक है। तो आप मुझे बताओ, सिर्फ सिलेबस खत्म करना मेरा मकसद नहीं, ठीक है, मेरी कोशिश है कि तुम्हारा सिलेक्शन होना चाहिए। मेरी कोशिश क्या है कि तुम्हारा सिलेक्शन होना चाहिए, मेरे सीने में नहीं तो तेरे सीने में ही सही, तो इसका कोई चेंज करने की जरूरत है नहीं, ठीक है। हो कहीं भी आग, हो कहीं भी कॉन्सेप्ट, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। सभी को समझ में आ गया? तो ये पूरा कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया। तो early prophase, late prophase, transition to metaphase आपको समझ में आ गया। कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो बताओ। हो गया, आगे बढ़े। और सही में सूरत बदल जाती है, ठीक है, सही में सूरत बदल जाती है। कई बार ऐसा होता है, कई कई बार ऐसा होता है, साल भर जिनको ऑफलाइन में पढ़ाता हूं, ठीक है, साल भर जिनको ऑफलाइन में पढ़ाता हूं और उसके बाद में वो आखिरी में मैसेज करते हैं, सर हमारा सिलेक्शन हो गया, ठीक है। तो मैं बोलता हूं ठीक है, कौन हो तुम, अपनी फोटो भेजो, मैं पहचान तो लूं कौन है भैया जिसको साल भर पढ़ाया था। अब वो फोटो भेजते हैं, मैं पहचान में ही नहीं आता, मुझे लगता है यार ये मुझसे ही पढ़ा हुआ है क्या, मैंने कहा ये बकवास तो नहीं कर रहा, पक्की बात झूठ तो नहीं बोल रहा, मुझसे पढ़ा हुआ है क्या। फिर मैं उससे बोलता हूं एक काम करो, वो फोटो भेजो, वो फोटो भेजो, एक्चुअल वो फोटो भेजो जैसे तुम क्लास में आया करते थे। एक्चुअली क्या होता है देखो जरा, मतलब सिलेक्ट होने के बाद में लड़कियां ऐसी फोटो भेजती हैं बिल्कुल पहचान में ही नहीं आती, इतने फिल्टर लग जाते, इतने मेकअप हो जाते हैं, पहचान में ही नहीं आती। बात समझ में आ गया, बिल्कुल पहचान में नहीं आती। ठीक है, लड़कों में कोई चेंज नहीं आते, लड़कों में क्या चेंज आते हैं, पहले ऐसी शक्ल होती है फिर ऐसी ऐसी हो जाती है बस, बाकी कोई चेंज नहीं आते। ड्रास्टिक चेंज आते हैं girls में, भाई शक्ल ही पहचान में नहीं आती। फिर मैं उनसे बोलता हूं ऐसी फोटो भेजो जिससे तुम नॉर्मल इंसान वाले जैसे तुम वहां पर आया करते थे, तब जाके पहचान में आता है। तब फिर मैं उनको बता देता हूं अच्छा तुम ये डाउट पूछते थे, यहां पर डाउट काउंटर में आते थे। तो ये बिल्कुल फैक्ट की बात है। अरे होता है कि नहीं होता, आप मुझे बताओ जरा, सभी को पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? चलो इसी पे एक जोक याद आ गया। एक बार क्या हुआ, कोई बुरा मत मानना, जोक है, समझ में आ गया। एक बार क्या हुआ कि भाई एक मतलब जो लड़का था उसकी शादी हो गई। क्या हो गई, उसकी शादी हो गई, ठीक है। तो अब उसने क्या किया, उसने अपनी वाइफ से पूछा तुमने कौन से ब्यूटी पार्लर में अपना मेकअप कराया था, उसने बता दिया। अब वो लड़का क्या हुआ, बढ़िया से ब्यूटी पार्लर गया और ब्यूटी पार्लर में जाके जो ब्यूटी पार्लर वाली थी जिसने मेकअप किया था उसको बढ़िया से ऐसे बॉक्स, बढ़िया आईफोन का बढ़िया से पूरा बॉक्स जो होता है वो गिफ्ट कर दिया। क्या कर दिया, आईफोन का बॉक्स जो है वो गिफ्ट कर दिया। वो बड़ी खुश हो गई, बहुत ज्यादा खुश हो गई। अब उसके बाद वो चला गया। अब वो जो लेडी थी उसने आईफोन का जब डब्बा खोला तो उसमें क्या निकला, उसमें निकला नोकिया 1100। उसमें क्या निकला, नोकिया 1100, वो भी आप मुझे बताओ खराब सा, और उसमें नीचे लिखा हुआ था सेम फीलिंग। क्या लिखा हुआ था नीचे, सेम फीलिंग। तो आप मतलब तो समझ ही गए होगे। तो ये पूरा क्लियर हो गया। तो कोई बुरा मत मानना इस चीज को। आजकल तो आप मुझे बताओ इतना खतरनाक, अरे आंखों का कलर तक चेंज कर देते हैं यार लेंस वेंस लगा के। चलो छोड़ो, तो ये सभी को पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है तो बताओ। हो गया, आगे बढ़ जाए। चलो तो आप मुझे बताओ जरा, early prophase, late prophase, transition to metaphase, किसकी बात कर रहे हैं? चलो अब चलो girls के लिए थोड़ा सा वो कर दिया, बुरा ना मान जाए तो चलो थोड़ा सा boys को भी के लिए भी कुछ बोल देते हैं। आप मुझे बताओ, आजकल एक वो बहुत चल रहा है कि भाई लड़के ज्यादा अच्छे सुंदर होते हैं कि लड़कियां ज्यादा सुंदर होती हैं। तो सब बोलते हैं भाई लड़के ज्यादा सुंदर होते हैं, उनको मेकअप की जरूरत नहीं होती, लेकिन लड़कियां नहीं होती इसीलिए उनको मेकअप वेकअप की जरूरत होती है। तो मैं उन लोगों से यह कहना चाहूंगा कि तराशने की जरूरत हमेशा हीरे को पड़ती है, समझ में आ गया, कोयले को जरूरत नहीं पड़ती। बात समझ में आ गई, तराशने की जरूरत किसको पड़ती है, हीरे को पड़ती है, कोयले को नहीं पड़ती। तो ये सब करने की जरूरत किसको पड़ती है, हीरे को पड़ती है, कोयले को जरूरत नहीं पड़ती। कोई कोयले को नहीं तराशता, सब किसको तराशते हैं, हीरे को तराशते हैं। हो गया क्लियर? तो चलो दोनों चीजें अब बैलेंस हो गई, जिससे दोनों बुरा ना मानो। हो गया, चलो आगे बढ़ते हैं। तो आप मुझे बताओ जरा, ये कहलाएगा अर्ली प्रोफेज, ये कहलाएगा लेट प्रोफेज, ये क्या कहलाएगा ट्रांजिशन टू मेटाफेज। अब समझने वाली बात यह है, बहुत।